नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rishabh and welcome to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं top five bikes for beginners under 1.5 lakh rupees. Video को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए cars and bikes related videos देखने के लिए। तो आज की वीडियो में रहने वाली हैं चार बाइक्स। शुरुआत करते हैं विद नंबर फोर्थ। तो नंबर फोर्थ पर जो बाइक आती है वो आती है यामाहा की तरफ से, यामाहा की एफ ज़ी एस। बाइक के अंदर 149 सीसी का एयर कूल्ड इंजन आता है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 12.2 bhp का, टॉर्क आपको देता है 13.6 Nm का। बाइक के अंदर आपको 5 स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलता है। बाइक का जो इंजन है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड है। पावर थोड़ी सी कम है इस बाइक के अंदर। Could be a good commuter also. जो वेट है बाइक का वो 137 kgs का है। बाइक के अंदर फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक आपको देखने को मिलता है और रियर में आपको 7 स्टेप एडजस्टेबल मोनोक्रॉस सस्पेंशन देखने को मिलता है। बाइक की प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो वन लाख फोर थाउजेंड आपको देने पड़ते हैं सिंगल चैनल एबीएस के लिए। डार्क डार्क एडिशन के लिए आपको 4000 और इसके ऊपर आपको देने पड़ते हैं। ये, ये जो प्राइसेस हैं वो एक शोरूम है। बात करते हैं तीसरे नंबर की, तो तीसरे नंबर पे जो बाइक आती है वो आती है सुजुकी की तरफ से, सुजुकी जिक्सर। बाइक के अंदर 155 सीसी का एयर कूल्ड इंजन आता है, पावर प्रोड्यूस करता है 13.4 bhp का, टॉर्क आपको प्रोड्यूस करके देता है 13.8 Nm का। माइलेज की अगर बात करते हैं 45 के एम पी एल से 50 के एम पी एल तक का आपको माइलेज देता है। बाइक के अंदर 5 स्पीड गियर बॉक्स आपको देखने को मिलता है। बाइक का इंजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड है, काफ़ी अच्छी पावर आपको गाड़ी के अंदर देखने को मिलती है। बिगिनर्स के लिए बाइक काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहने वाली है। वेट की अगर बात करते हैं 141 kg का जो है बाइक का वेट है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की अगर हम बात करते हैं तो 12 लीटर तो 12 लीटर का आपको फ्यूल टैंक गाड़ी के अंदर देखने को मिलता है। सस्पेंशन की अगर बात करते हैं तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता है, रियर में आपको स्विंग आर्म देखने को मिलता है। जिक्सर के अंदर जो फ्रंट टायर आपको मिलता है वो मिलता है hundred by eighty R seventeen का। जो रियर टायर आपको देखने को मिलता है वो मिलता है one forty sixty R seventeen का। प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो वन लाख सेवनटीन थाउजेंड एक शोरूम बाइक की प्राइस रहती है। चलते हैं दूसरे नंबर की बाइक की तरफ। तो दूसरे नंबर पर जो बाइक आती है वो आती है Indian bike manufacturer company Bajaj की तरफ से, एन एस वन सिक्सटी। इस बाइक के अंदर one sixty point three C C का ऑयल कूल्ड इंजन आपको देखने को मिलता है। बाइक इस लिस्ट के अंदर सबसे ज़्यादा पावरफुल रहने वाली है with 17.03 B H P of power. Torque की अगर हम बात करते हैं 14.6 एन एम का आपको टॉर्क देखने को मिलता है। 40 टू 45 के एम पी एल माइलेज आपको इस बाइक से देखने को मिलता है।
बाइक के अंदर आपको 12 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। टायर प्रोफाइल की अगर हम बात करते हैं तो फ्रंट में आपको 90 बाय 90 आर सेवनटीन का टायर आपको देखने को मिलता है। रियर में आपको 120 बाई एटी आर सेवनटीन का जो है टायर आपको देखने को मिलता है। बाइक का वज़न 151 के जी है। सस्पेंशन की अगर बात करते हैं तो फ्रंट में आपको telescopic with anti friction brush आपको देखने को मिलता है। रियर में आपको Nitrox monoshock absorber with canister देखने को मिलता है। प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो one lakh eight thousand five hundred rupees एक शोरूम बाइक की प्राइस रहती है। बात करते हैं लिस्ट में नंबर वन बाइक की, तो नंबर वन पे जो बाइक आती है वो आती है टी वी एस मोटर्स की तरफ से, जो कि आती है Apache R T R one sixty four V bike में one fifty nine point seven C C का ऑयल कूल्ड इंजन आपको देखने को मिलता है। Fifteen point six B H P का पावर आपको बाइक के अंदर देखने को मिलता है। Fourteen point one two N M का टॉर्क आपको देखने को मिलता है। बाइक का वेट 147 के जी रहता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की अगर हम बात करते हैं तो 12 लीटर का फ्यूल टैंक आपको गाड़ी के अंदर देखने को मिलता है। माइलेज की अगर हम बात करते हैं तो 40 टू 45 के एम पी एल आपको माइलेज देखने को मिलता है। सस्पेंशन की बात करते हैं तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक्स मिलते हैं, रियर में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है। टायर प्रोफाइल की अगर हम बात करते हैं तो फ्रंट में आपको देखने को मिलता है 90 बाई नाइनटीन आर सेवनटीन टायर्स। जो रियर का टायर है वो अलग-अलग आता है विद द वेरिएंट्स। तो बाइक में दो वेरिएंट्स आते हैं, पहला आता है रियर डिस्क, दूसरा आता है रियर ड्रम। तो रियर ड्रम जो वेरिएंट है उसके अंदर जो रियर टायर आपको देखने को मिलता है वो मिलता है one hundred ten eighty R seventeen का। अगर आप डिस्क रियर में भी लेते हैं तो आपको one thirty by eighty R seventeen tyres देखने को मिलता है। प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो जो ड्रम वेरिएंट है उसकी प्राइस रहती है वन लाख फाइव थाउजेंड एक शोरूम, जो डिस्क वेरिएंट है उसकी प्राइस रहती है वन लाख एट थाउजेंड एक शोरूम। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ and subscribe to my YouTube channel.